नमिश्कार मेरचा सिंग स्वागित करती हूँ आपका हमारे खासकारिक्रम आज के राशिफल में साल दोहजार चौविस का जून का महिना शुरू हो चुका है जून के इस महिने की शुरूआत अपरा एकादशी, बट सावित्रे व्रत, शनी जैनती, नरजला एकादशी और जेस्ट पूर्णिबा से होने वाली है जिसके कारण ये महिना बेहल शुरू रहेगा साथी इस मा में कई बड़े ग्रह भी राशी परिवर्तन करने वाले हैं तो आईए जानते हैं कि आज किन राशीयों को लाब होगा और किन राशीयों को सावधानी रखनी की ज़रूरत है मेश राशी, आर्थिक इस्तिती को लेकर कुछ जिनता बनी रहेगी किसी आर्थिक लेन देन में सावधानी बढ़तें व्यापार में नए प्रयोग लाबकारी सिद्ध हूंगे नौकरी में उच्च अधिकारी से निकट्टा का लाब मिलेगा उपाय सुन्दर कांट का पाट करें ब्रिशब राशी आर्थिक इस्तिती में बड़ा उतार चड़ाव देखने को मिलेगा धन संपत्ती संबंधी समस्या समाज में मान हानी का सबब बनेगी ग्रहस्त जीवन में बिना सूचे समझे धन खर्च करने की आदत वाद विवाद का कारन बनेगी व्यापार में आई बढ़ानी के प्रयास कुछ हद तक सफल होंगी उपाय उक्ते हुए सूरी को प्रणाम करें मिथुन राशी व्यापार में आई अच्छी होगी रुका हुआ धन मिलेगा ससुराल पक्ष से धन एवं उपहार प्राप्थ होंगी कारेशेत्र में किसी साथी से निकटता का लाब होगा प्रेम विभा के इच्छुक लोगों को अपने उद्देश्य में सफलता मिलेगी उपाय आज शुक्र मंत्र का 108 बार जाब करें और शुक यंत्र की पूजा करें करक राशी करक राशी वालू की आर्थिक स्थिती में सुधार होगा व्यापार में उन्नती के साथ धन लाब होगा किसी विपरीत लिंग साथी से वस्त्र और आभूशन प्राप्थ होंगे नौकरी में वेतन ब्रद्धी के योग हैं धन के लेंदेन में साबधानी बढ़ते उपाय आज पीले कपड़े में चने की दाल किसी व्रद्ध महला को दान में दे सिंग राशी संतान पक्ष से आर्थिक मदद मिलेगी आर्थिक पक्ष में पुराने आईस त्रोतों पर अधिक ध्यान देना पड़ेगा परिश्रम के अनुपात में धन की आमदनी कम होगी संपत्ती संबंधी कारे में भागदोर होगी उपाय अपने वजन के बराबर गाए को हराचारा दान करे कन्या राशी चल अचल संपत्ती में व्रद्धी होगी आकस्मिक धन लाब होगा नौकरी में पदोर्नती के साथ आय बढ़ेगी मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी पैत्रक धन संपत्ती विवाद कोट का चहरी तक पहुँच सकता है उपाय अपनी माता के चरंस पर्ष करे और उनकी सेवा करे तुला राशी संपत्ती के क्रे विक्रे संबंधित कारे में सावधानी बढ़ते इस संबंध में जल्दबाजी में कोई बड़ा निर्नय ना ले अन्यवश्वित धन खर्च होने की संभावना है आर्थिक स्थिती में कुछ सुधार होगा उपाय आज किसी व्रद ब्रामन को पीले वस्त्र दान करे व्रिशक राशी अपनी परिस्थितियों को ध्यान में रख कर पूंजी निवेश आदी ना करे आर्थिक मामले में योजना से लाबकारी संके प्राप्ठ होंगे जमा पूंजी का सही तरीके से उप्योग करे किसी के बहकावे में ना आए उपाय आज सूरे देव की आराधना करे धनू राशी धन एवं संपत्ति दोनों की हानी हो सकती है किसी अंजान व्यक्ति पर भरोसा हानी कारक सिद्ध होगा माता से धन एवं उपहार प्राप्ठ होगा नौकरी में अधिनस्त लाबकारी सिद्ध होगा उपाय आज तामबे के बरतनों का दान करे मकर राशी धन संपत्ति मिलने की बाधा सरकारी मदद से दूर होगी राजनीती में लाब का पद प्राप्ठ होगा किसी महत्पपूर्ण व्यापारिक यात्रा के सफल होने से धन लाब होगा किसी प्रियजन से वस्त्र एवं आभूशन प्राप्ठ होगे उपाय हरा चारा गाएं को खिलाएं कुम्ब राशी आर्थिक लेंदेन में अधिक साफधानी बरते अधिक धन खर्च हो सकता है परिस्थितियों को ध्यान में रख कर पूंजी निवेश के संबंध में अंतिम निर्णे ले आर्थिक शेत्र में किये गए प्रयासों में सफलता प्राप्ठ होने के योग बनेंगे उपाय श्री कृष्ण जी की भक्ती करें मीन राशी धन संपत्ती में व्रध्धी होगी प्रेम संबंधों में मन चाहा उपहार प्राप्ठ होगा व्यापार में पिता के सहयोग से उन्नती के साथ धन लाब होगा किसी पुराने मित्र से धन वापस मिलेगा उपाय आज बगला मुखी यंत्र की फूजा करें गौर तलब है कि राशी फल हमारी पूरे दिन के कारेकाल को बताता है जिसे लोगों के मन से ये शंका दूर हो जाती है कि उनका आज का दिन कैसा जाएगा खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तबाम खबरों की जानकारी के लिए बने रही है सीनियोज भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपके हाथ